वो बच्चा बच्चा नहीं है क्या काईगा जो बच्चा बाप की बात न माने बाप कहे ग्यान में चलो और बच्चा खता निशा भी करेंगी तो वो बच्चा है उस बच्चे को वर्षा देना चाहिए बाप को अपना वर्षा जिन्दगी बर कमाई की है वो उसे सौपना चाहिए बच्चा ही नहीं है तो क्यों सौपना चाहिए बच्चा बाप की बात माने तो सौपना है नहीं बात माने तो क्यों सौपना चाहिए बच्चा ही नहीं है ये तो कपूत है क्या कपूत सपूत क्या होता है कपूत किसे कहेंगे कपूत उसे कहेंगे जो बाप दादे की कमाई को बरबाद कर दे और सपूत उसे कहेंगे कि बाप दादा ने जो कमाई करके रखी है उसक कमाई को और बढ़ाए बढ़ाए भी और विश्वकल जान के कारी में खर्च करे तो इसे लिए कहा जाता है कि पूत कपूत तो क्यों धन संच है या अगर पूत कपूत है तो तुम धने कथ्था करके उस कपूत को दे भी जाओगे तो वो सारा शराब अराब गंदगी का संग करके बरबाद कर देगा वैश्याले में जाते है तो कपूत को धन नहीं संपना है अब पूत कपूत तो क्यों धन संच है पूत सपूत तो क्यों धन संच है अगर पूत सपूत है अच्छा बच्चा है तो तुम धन कमाने चिंता क्यों करते हो वो खुद ही पूर्शार करके धेर सारा कम धन कमाई लेगा बाकी जो बाप की आग्याई न माने तो वो तो कपू तो हो गया ना उनको तो एक पाई भी नहीं देनी चाहिए क्या कहा है है हो लड़ेगा कहेगा पैदा क्यों किया पैदा किया तो दुख बाप कहेगा इसलिए थोड़े ही पैदा किया है कि तो हमारी बात ही न मानो बच्चे तो इसलिए पैदा किये जाते हैं कि बाप को सहयो करें तो तो कपू तो एक कोड़ी भी नहीं देना चाहिए